स्कूल लफ स्टोरी कभी ना भूले जाने वाला वो हैसास है जिससे सभी एक नए एक बार जरूर गुजरते हैं यार स्कूल का वो पहला प्यार तो सभी को होता ही है लेकिन कुछ कहानिया यादे बन जाती हैं जिने सोच सोच के हम लोग हसी के ठाके लगाते हैं आज वाले कहाने कच ऐसी होने वाली है ली नियांग एक हाई स्कूल सीनियर होता है जिससे कि अपनी स्कूल में जावजाव के उपर बच्पन से क्रश होता है भाई को अपनी क्रश से इतना गहरा वाला प्यार होता है कि इसके अलावा वो किसी भी दूसरी रड़की को भाव ही नहीं देता है जबकि उसके एक क्लोस फ्रेंग जसका नाम लींग श्यांग होता है छोड़ो यार मुझ से नहां पाएगा दूसरी और लींग का बेस्ट फ्रेंग जसका नाम ज्यांग श्यांग टाइप कुछ होता है वो मिस लिंग को पसंद करता है और बतकिस्मती से वो भी फ्रेंड जोन होता है इंटर स्कूल मैट्स कॉंपडिशन चल रहा होता है और जैनवा स्कूल की इज़त दावफ पे होती है ऐसे में डीन पैन स्कूल के टॉप स्टूडेंट्स को समन करते हैं और आई डूंट नो फॉर सम रीजन कॉंपडिशन में सारे डफर्स को बिठाया गया होता है किनकि स्कूल के सारे टॉपर्स तो पैनल के बाहर खड़े होते हैं जाव जाव भी स्कूल टॉपर्स में से एक होती है इसलिए डीन पैन के कहने पे एक लड़का उसे बुलाने आता है बच स्कूल की इज़त दावफ पे होने के बावजूद जाव जाव को अपनी नौवल का लास्ट चेप्टर कम्प्लीट करना होता है तो वो लड़का अपनी स्मार्टनेस दिखाते हुए वो नौवल लेकि कॉम्पेटिशन एरेना की और भाग निकलता है बोर्ट पे लिखे मैंट्स प्रॉबलम देखते हैं जाव जाव पूरे कॉन्फिडेंट जी साथ बोलती है दीन पैन भी जाव जाव के टैलंग से सप्राइजड होता है अफकॉस लीन याइंग भी वहां मौझूद होता है जिसके लिए जाव जाव से इंप्रेस होना आम बात होती है पिछले दस सालों से इसके अलावा उसका काम ही क्या होता है मतलब कि Zhao Zhao कुछ भी बोले करे Lin Yang उससे प्रेस होई जाता है बट ओडियन्स में कोई ऐसा भी होता है जो Zhao Zhao को ना पसंद करता है She's nobody but Miss Ling वो शुरवात से ही Zhao Zhao से चिर्टी आ रही होती ऐसा इसलिए क्योंकि Lin Yang से उसकी दोस्ती बाबा आदम के जमाने से होती है लेकिन Lin Yang Zhao Zhao की हमीशा तरफदारी करता है अब स्कूल लाइफ का वो decision making time आता है जब हम लोगों को लगता है यह हमारी life का D-Day होने वाला है मतलब ऐसा उस time लगता है तो समय आगया होता है अपना main subject चूज़ करने का जो कि career shape करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है teacher class 1 को दो option देते हैं एक science और humanities चूज़ करने का अब चूगी class 1 और class 2 के students बहुत पढ़ाकू होते हैं इसलिए सब को पता होते हैं कि यहां का कोई वी student humanities चूज़ नहीं करेगा लेकिन सारे teachers और दीन के उमीदों से विप प्रीद जाउज़ साइंस चूज़ करने के बजाए humanities चूज़ कर लेती है जाउज़ के इस decision से दीन पैन को अपनी school के भवश्य अंदकार में दिखता है उन्हें लगता है जब school के scholar student humanities ले रहे हैं तो science कौन ही लेगा इसी चिंता के काराण वो हर एक संभव प्रयास करते हैं जाउज़़ को convince करना इतना ही रहे हैं वो उसकी parents को भी call लगा के convince करने की कोशिश करते हैं वेल ये तो अभी shock wave होती है tsunami आनी तो भी बाकी एरोस तो जब Jang Chan, Lee Yang को Zao Zao वाली बात बताता है he being the desperate lover इस moment को as a opportunity देखता है Zao Zao के साथ जादा वक बिताने के लिए वो भी humanity select करने का फैसला लेता है उसके इस absurd decision पे उसका दोस उसे warning दीते हो कहता है पागल है क्या भाई, लड़ी की चक्कर में अगर तुने humanity choose की और तेरे घरवालों को पता चल गया तो तेरी मम्मी तेरी टांगे तोड़ देंगी बट प्यार में पागल Lee Yang को अब दुनिया के परवा ही कहा होती है उसे मानो मोक्ष की प्राप्ती हो गई हो जाओ जाओ के सामने उसे कुछ भी सही गलत नहीं लगता अब क्योंकि Lee Yang भी स्कूल के वन आफ दा टॉपर स्टूडेंट में से एक होता है जिसका नाम स्कूल का बच्चा बच्चा जानता है अगर वो भी humanity ले ले तब तो डीन को हाट अटक के आना बनता है उधर जाओ जाओ अभी भी अपने डिसिजन को लेके confused चल रही होती है क्योंकि उसके इस डिसिजन को कोई भी support नी कर रहा होता है ऐसे में वो अपनी स्कूल सीनियर चैनान को message drop करती है ये पूछते हुए कि क्या उसका डिसिजन सही है coincidentally दीन पैन अगले दिन चैनान को अपने स्कूल में इंवाइट करते हैं क्योंकि किसी जमाने में वो इसके स्कूल का टपर हुआ करता था और अभी वो एक रिनोट कॉलेज में पढ़ाई कर रहा होता है दीन पैन असल में चैनान के जरीव बच्चों को इंस्पायर करना चाहते थे यार जैसे जैसे इस कहानी में आगे बढ़ रहे हैं सब कितना रिलेडेवल लग रहा है I never knew that school आले हमारे साथ इतनी चलाकी करते थे Anyway, जाउजा और चैनान की मुलाकात होती है जाउजा की फेशल एक्सप्रेशन से एक बात तो बखूबी समझारी होती है उसके दिल में चैनान के लिए कुछ तो है याने की लीन याइंग को टफ चैनेंज मिलने माला है भाई तो बात यह होती है कि चैनान और जाउजा एक दूसरे को पहले से चानते थे एसे में कल के मैसेज के जवाब में चैनान उसे कहता है तुम्हारे लिए युमानिटीज अच्छी चॉइस होगी और इससे के साथ दीन पैन का पूरा प्लान फेल हो जाता है उधर लिएन अपनी क्लास चेंज करने के लिए रात में चुपके से डीन पैन के ओफिस की कीज चुराता है ओफिस में एंट्री लेता है और फिर अपना सब्जेक चेंज करके युमानिटीज कर देता है सोशली बात ही होती है कि अगर लिएन इतना बड़ा रिस्क ले सकता है सिर्फ एक लड़की के लिए तो भाई पता नहीं आगे वो क्या क्या करेगा ये देखना इंट्रस्टिंग होगा तो भाई बड़ी मुश्किलों से बचते बचाते लिएन युमानिटी इस क्लास में एंट्री ले ले लेता है लिएन हरे कोशिश करता है किसी भी तरह से चोटी या बड़ी चीजों में जाओ-जाओ के हेल्प करने की लेकिन बिकॉस अफ सम रिजन्स आवजा उसे कभी अक्नॉलेज नहीं करती ऐसा नहीं है कि उसे लीन यें के एक्शन से कुछ समझ नहीं आ रहा होता है वो इंटेंशली उसे अबॉइट करी होती है अब ऐसा क्यों है भाई वो नेक्स पार्ट में पता सलेगा एनिवेस फानिल नीएंड के ओफिस में कुछने वाला सीक्रेट रिवील हो जाता है और डीन उसे स्कूल से निकाल देते हैं भाई मतलब मजाग नहीं सच्छी में निकाल देते हैं और इतना ही नहीं है उसके घर में कॉल करके ये भी बता देते हैं आपका बिटवा पगला गया है थोड़ी लगाम दो इसे जैंचन ने कहा था मत कर ऐसा अब लग गई ना वाट इसलिए भाई दूस्तों की बात मानने ही चाहिए क्योंकि वो तो प्याने पागल होते नहीं इसलिए सहीरा वही देते हैं तो यार देखते हैं अपने हीरो के साथ आगे क्या होता है तो वाईज मेक शूर आपके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा हो क्योंकि हमारा नेक्स पार्ट और भी दमदार होने वाला है